Manisha Academy channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए, जो भारतीय दंड संहिता थी वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। वो जो जितनी सारी उसमें इम्पोर्टेंट धाराएं थी जो UPSI में बार बार पूछता है, उससे रिलेटेड जितने भी धारा थी हम उसको कंप्लीट कर चुके हैं। आज से हम स्टार्ट करेंगे dand prakriya sanhita 1973 की, और इससे इसमें भी हम मुख्य मुख्य धारा को देखेंगे जो कि UPSI के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होगी और बार बार वो एग्जाम में हमेशा पूछते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे dand prakriya sanhita 1973 है, इसको राष्ट्रपति द्वारा जो स्वीकृति प्रदान की गई थी वो 25 जनवरी 1974 को स्वीकृति दी गई थी और 1 अप्रैल 1974 से ये देश में लागू कर दिया गया था। तो इसमें जो है टोटल जो दंड संहिता है, ये जो dand prakriya sanhita है, इसमें टोटल सैंतीस अध्याय हैं। अध्याय इसके कितने हैं तो सैंतीस अध्याय हैं और टोटल कितनी धाराएं हैं तो यहाँ पे टोटल धाराएं हैं चार सौ चौरासी, चार सौ चौरासी इसकी टोटल कुल धाराएं हैं। और एक चीज और रिमाइंड करा देते हैं कि जो भारतीय dand prakriya sanhita थी, जो ये dand prakriya sanhita 1973 में चार सौ चौरासी धाराएं हैं, लेकिन जो भारतीय दंड संहिता था 1860 का, उसमें जो टोटल धाराएं थी वो है कि टोटल धाराएं कितनी थी, 511 थी। किसमें, भारतीय दंड संहिता में 511 धाराएं थी और इसमें अध्याय की संख्या कितनी थी, 23। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा कि आ, हो सकता है वैसे क्वेश्चन नहीं पूछता है, लेकिन एक समझ के स्तर पे जानते रहिएगा कि यहाँ पे जो दंड संहिता, dand prakriya sanhita जो है ये इसमें अध्याय सैंतीस है और टोटल जितनी धाराएं हैं वो चार सौ चौरासी हैं। लेकिन भारतीय दंड संहिता जो हम पढ़ चुके हैं 1860 का, तो उसमें टोटल धाराएं 511 हैं और अध्याय की संख्या कितनी है, 23 है। तो आगे चलते हैं। यहाँ पे जो जो धारा हम दो से स्टार्ट करेंगे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे और क्वेश्चन ये बार बार पूछा भी गया है, तो देख लेते हैं। जो धारा दो है, धारा दो और क, इसको इंग्लिश में ए भी कहेंगे, आ, लेकिन जब हमारा आ, पेपर आएगा तो उसमें हिंदी इंग्लिश दोनों का रहता है, तो आप देख लीजिएगा। तो ये चूंकि हिंदी माध्यम से ही पढ़ा रहे हैं तो इसलिए हम हिंदी के अक्षरों को ही यहाँ पे लेके चल रहे हैं। तो धारा जो दो का है, इसमें जमानती अपराध को परिभाषित किया गया है।
जो धारा दो का है, इसमें जो जमानत जमानत के आधार पर जो छुड़ाया जा सकता है उस अपराध को परिभाषित किया गया है। एक चीज और बताना चाहेंगे यहाँ पे, जैसे जो dand prakriya sanhita है और भारतीय दंड संहिता है, तो दोनों में जो है ये अंतर समझ लेते हैं कि जो दंड संहिता है उसमें दंड दंड के बारे में बताया गया है, उसमें दंड के बारे में बताया गया है कि कौन-कौन से अपराध किस किस कैटेगरी में किस किस धारा के अंतर्गत आते हैं, वो उसमें बताया गया है। यहाँ पे दंड प्रक्रिया के बारे में बात की गई है कि जो वो दंड हैं वो किस प्रक्रिया से दंडित किए जाएंगे, उसके उसके आधार पे यहाँ पे सारी चीजें बताई गई हैं। तो प्रक्रिया पे यहाँ पे ज़्यादा फोकस्ड है और वहाँ पे दंड का प्रावधान किया गया है कि कौन-कौन से कृत्य के लिए कौन सी धाराएं, कौन सा दंड लागू किया गया है। तो चलिए ये हो गया कि दो क में जमानती अपराध को परिभाषित किया गया है कि ऐसे कौन-कौन से अपराध हैं जो जमानत पे, जमानत के द्वारा उसको छुड़ाया जा सकता है, उस अपराध से मुक्त किया जा सकता है। आगे धारा दो है, दो ग, ये धारा दो ग है, तो इसमें जो है संज्ञेय जो अपराध होते हैं उसकी परिभाषा दी गई है कि संज्ञेय अपराध कहते किसे हैं। आगे धारा है धारा दो घ, तो ये कंप्लेंट जो होती है, जिसको परिवाद, जो इसकी dand prakriya sanhita की जो शब्दावली है उसको परिवाद भी कहते हैं, उसको कंप्लेंट से समझ लीजिए। तो कंप्लेंट को परिभाषित किया गया है धारा दो घ में। आगे है धारा दो छह, तो छह जो है ये जांच को परिभाषित करता है कि जो जांच की जाती है, जो कोई अपराध होता है उससे संबंधित या चोरी होती है उससे संबंधित जो जांच की जाती है उसकी परिभाषा दी गई है कि जांच क्या है, किस प्रक्रिया में जांच, जांच में कौन-कौन सी प्रक्रिया आएगी उसके बारे में यहाँ पे परिभाषा दी गई है। आगे है धारा दो ज, तो दो ज में जो है अन्वेषण, जिसको इन्वेस्टिगेशन कहते हैं, इसको परिभाषित किया गया है कि यह किस प्रकार से किया जाएगा या इस, इसको करने के दौरान कितने चरण होते हैं, क्या-क्या इसमें इन्वेस्टिगेशन में किया जाता है। आगे धारा दो ठ है, तो ये असंज्ञेय अपराध को परिभाषित करता है कि ऐसे कौन से अपराध हैं जो असंज्ञेय की कैटेगरी में रखा जाएगा और उसी के बारे में ये परिभाषित करता है धारा दो ठ। आगे है धारा दो ढ, दो ढ, तो इसमें अपराध को परिभाषित किया गया है कि अपराध किसे कहते हैं, कौन से कृत्य को अपराध कहा जाएगा, ऐसे कौन आपराधिक कृत्य हैं जिसके लिए यहाँ पे सजा का प्रावधान है, उसकी प्रक्रिया को बताया गया है कि अपराध की प्रक्रिया क्या है, उसकी परिभाषा को बताया गया है। आगे है धारा दो द, तो ये है पुलिस रिपोर्ट को परिभाषित किया गया है। पुलिस रिपोर्ट कहते किसे हैं, पुलिस रिपोर्ट के अंतर्गत कौन सी प्रक्रियाएं होती हैं, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है धारा दो द में। आगे धारा है धारा दो ध, तो इसमें पुलिस थाना को परिभाषित किया गया है कि पुलिस थाना की क्या प्रक्रियाएं हैं, उसमें क्या-क्या प्रोसेस होंगे, ये पुलिस थाना क्या होता है, उसमें कैसे चीजें जो है प्रक्रिया में होती हैं, सारा उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है धारा दो ध में। आगे है धारा दो भ, तो दो भ में बताया गया है कि वारंट को इसमें परिभाषित किया गया है कि वारंट किसे कहते हैं, वारंट किस किस तहत ये जारी किया जाता है वारंट, इन सारी चीजों के बारे में धारा दो भ के अंतर्गत वारंट को परिभाषित किया गया है। अब अगर वारंट को देखते हैं तो यहाँ पे जो वारंट के बारे में एक दो बातें समझ लेते हैं कि वारंट जब मृत्यु दंड दिया जाता है और आजीवन कारावास होता है, इसके साथ ही अगर ऐसे कोई अपराध है, कोई व्यक्ति ऐसा अपराध किया है जिसमें दो, दो वर्ष से अधिक का सजा उसके लिए मिली है उसको, तो उसके लिए ये वारंट जारी किया जाता है। तो उस संदर्भ में यहाँ वारंट को परिभाषित किया गया है। तीन, विशेष रूप से तीन चीजें यहाँ पे लागू होंगी कि कोई व्यक्ति है और वो जो है मृत्युदंड पा लिया, मतलब मृत्युदंड पाया हुआ है, साथ ही वो कोई और है जो आजीवन कारावास से संबंधित है, और इसी तरह से अगर दो वर्ष से ज़्यादा उसको सजा, कारावास की सजा दी गई है तो उसके लिए वारंट का जो है यहाँ पे उपयोग या प्रयोग किया जाता है। आगे धारा आठ है, तो ये दो जो दो धाराओं का जो ये कैटेगरी है जिसमें उपधारा है क, ग, घ, छ, इसमें कंटिन्यू नहीं दिए, दिए मतलब कंटिन्यू हम नहीं समझा रहे हैं क्योंकि ये जो भी धाराएं हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ये हमेशा UPSI या पुलिस जैसे एग्जाम में हमेशा पूछते हैं, तो उसी को हम यहाँ पे लिए हुए हैं जो जो महत्वपूर्ण है। तो दो के बाद हम सीधा धारा आठ को देखते हैं। तो आठ में ये कहा गया है कि राज्य सरकार, राज्य सरकार के अंतर्गत ये आता है कि वो किसी क्षेत्र को महानगर घोषित कर सकती है। धारा जो आठ है ये dand prakriya sanhita 1973 की धारा जो आठ है वो कहती है कि राज्य सरकार के पास ये अधिकार होता है कि वो किसी क्षेत्र को महानगर घोषित कर सकता है, लेकिन घोषित करने के लिए ये जरूरी है कि उस क्षेत्र में जो है दस लाख से अधिक पॉपुलेशन होनी चाहिए, जनसंख्या होनी चाहिए।
तो यहाँ पे ये धारा जो है आठ के अंतर्गत कहा गया है। तो ये आ, कुछ महत्वपूर्ण इससे dand prakriya sanhita से धारा हम आज स्टार्ट कर दिए हैं। इसको याद रखना है कि इसमें इसके सैंतीस अध्याय हैं और इसी के साथ साथ ये भी कंपेयर करते हुए याद रखना है कि भारतीय जो दंड संहिता है उसमें टोटल 511 धाराएं हैं और 23 अध्याय हैं। तो ये दोनों चीजें क्लियर हो गई हैं और इसके साथ ही हम आज से स्टार्ट कर दिए हैं। आगे इसका जो भी दो तीन क्लास में ये लगभग कंप्लीट हो जाएगी जो भारतीय dand prakriya sanhita 1973 की है। इसके बाद हम क्वेश्चन को देखेंगे। ये दोनों चैप्टर से जितनी सारे क्वेश्चन बन सकते हैं जो अभी तक आए हुए हैं उसको भी हम डिटेल में समझते हुए और सॉल्व करते हुए फिर हम आगे जो और भी चीज़ें हैं इससे रिलेटेड उस पर हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। हमें उम्मीद है आप लोगों को जरूर पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।